Hello and welcome to Prince Civil Services. मेरा नाम प्रियंवदा है और Prince Civil Services की एक नई पहल की शुरुआत करते हुए यूपीएससी 2023 प्रीलिम्स को टारगेट करते हुए हम एक सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि पिछले यूपीएससी के पेपर्स को अगर एनालाइज किया जाए तो वहाँ पर करंट अफेयर्स की एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है। तो इसी को ध्यान में रख के करंट अफेयर्स की एक सीरीज यूपीएससी 2023 प्रीलिम्स को ध्यान में रख के शुरू किया जा रहा है। तो आज का पहला वीडियो जो है वो है project cheetah. तो honourable prime minister Modi ji के सेवेंटी सेकेंड बर्थडे पर हमने देखा हमारे देश में project cheetah लॉन्च हुआ, जहां पर आठ चीता, पांच फीमेल और तीन मेल चीता नामीबिया एक अफ्रीकन कंट्री है, वहां से रीलोकेट होकर इंडिया के मध्य प्रदेश के kuno national park में लाए गए। तो चलिए आज इस वीडियो में हम जानेंगे project cheetah के बारे में और भी बहुत सारे इंफॉर्मेटिव फैक्ट्स एंड फिगर्स हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे और आपके यूपीएससी 2023 प्रीलिम्स को टारगेट करते हुए ये वीडियो मोर देन सफिशिएंट होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले चीता का साइंटिफिक नेम क्या है, तो ये है एसिनोनिक्स जुबेटस। क्या है? एसिनोनिक्स जुबेटस। अब देखिए जो मेन फोकस है वो आपका होना चाहिए वर्ल्ड्स फर्स्ट इंटरकॉन्टिनेंटल। मैंने आपको अभी मेंशन किया था कि ये दुनिया का पहला इंटरकॉन्टिनेंटल यानी अफ्रीका कॉन्टिनेंट से एशिया कॉन्टिनेंट में रीलोकेट होने वाला वर्ल्ड का पहला ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट है। यानी अफ्रीका की नामीबिया कंट्री से इंडिया के अ, इंडिया में मध्य प्रदेश kuno national park में ये जो लार्ज वाइल्ड कार्निवोर एनिमल है इसे रीलोकेट किया जा रहा है। और ये सिर्फ आठ है, बट दो हज़ार सत्ताईस तक हमने टारगेट रखा है कि पचास ऐसे चीता और अफ्रीका के डिफरेंट कंट्रीज से यहाँ पर रीलोकेट किए जाएंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और नेक्स्ट है वाई इन news. तो मैंने आपको मेंशन कर ही दिया था कि हमारे ऑनरेबल मोदी जी के सेवेंटी सेकेंड बर्थडे पर एट चीताज यानी आठ चीता जो है वो अमे-, अ, आपके अफ्रीकन कंट्री नामीबिया से इंडिया के मध्य प्रदेश kuno national park में लाए गए। तो अगर आपसे कभी प्रीलिम्स में ये पूछा जाए कि where is Kuno National Park, तो your answer would be Madhya Pradesh. आगे बढ़ते हैं, मैंने पहले ही बोला था कि इसमें पांच फीमेल और तीन मेल चीतास इंक्लूडेड थे और ये एक कस्टमाइज्ड बोइंग 747-400 एयरक्राफ्ट यानी जंबो एयरक्राफ्ट के थ्रू लाए गए थे यहाँ पर। तो चलिए वीडियो को और आगे बढ़ाते हुए हम देखेंगे कि हमारा next facts and figures about cheetah, some new facts जो हमें पहले नहीं पता थे और वो आपके प्रीलिम्स का एक प्रोबेबल क्वेश्चन जरूर बन सकता है। तो चलिए देखते हैं कुछ फैक्ट्स चीता के बारे में।
तो यहाँ पर है it is one of the oldest big cat species और it is the fastest animal on the world. अगर यहाँ पे देखिए फास्टेस्ट टेरेस्ट्रियल एनिमल, यानी चीता की जो है स्पीड जो कहते हैं वो 80 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड से वो शॉर्ट डिस्टेंस में ट्रेवल कर सकता है, दौड़ सकता है, लॉन्ग डिस्टेंस में नहीं, शॉर्ट डिस्टेंस के लिए, यानी अस्सी, 70 से 80 की स्पीड इसकी दौड़ने की होती है फॉर अ शॉर्ट डिस्टेंस। तो ये वर्ल्ड का फास्टेस्ट एनिमल माना गया है। आप इसको देखेंगे तो इसकी एंसेस्ट्री यानी आपके इसके फोर फादर्स को ट्रेस डाउन करेंगे तो 8.5 मिलियन ईयर्स ये पुराना आपकी इसकी एंसेस्ट्री आप ट्रेस कर सकते हैं। Number of cheetah around the world कितने बचे हैं? 7500 अराउंड द वर्ल्ड, यानी चीता की जो संख्या है वो घटती जा रही है। अगर मैं आपको बताऊं तो दो तरीके के चीता पाए जाते हैं, एक अफ्रीकन चीता और एक एशियाटिक चीता। तो एशियाटिक चीता अब बहुत ही कम बचे हुए हैं और एशियाटिक चीता का अगर मैं लोकेशन बताऊं तो आपका ईरान, इराक, अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया में तो बहुत ही कम इनकी संख्या हो चुकी है, लेस देन 50, यानी अप्रोक्सीमेटली 40 आप कह सकते हैं, 40 के आसपास। और वहीं जब हम ए, अ, अफ्रीकन, अ, चीतास की बात करते हैं तो इनकी संख्या रफली जो है 6000 से 7000 आपको मिल जाएगी। और इसी वजह से जो एशियाटिक चीता हैं उनको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में एक क्रिटिकली इंडेंजर्ड के रूप में क्लासिफाई किया गया है। वहीं अफ्रीकन चीता को इन्होंने वनरेबल सेक्शन में रखा है। ये सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स आपको पीछे की स्लाइड में देखने को मिल जाएंगे। तो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, मैंने आपसे कहा कि जो अफ्रीकन चीता है उसको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में किसमें कैटेगराइज किया गया है? वनरेबल स्पीशीज में। एशियाटिक चीता जो north west African cheetah are the critically, critically endangered one, यानी चीता की दो वैरायटीज है और दोनों की आईयूसीएन रेड लिस्ट में अलग-अलग क्लासिफाई किया गया है। ये आपका one of the probable question बन सकता है यूपीएससी के प्रीलिम एग्जामिनेशन के लिए। फिर देखिए चीता की जो संख्या इतनी घटी है उसका जो मेजर पॉइंट है, इंडिया की बात नहीं कर रही हूँ, ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो है उसका global habitat loss. Global habitat loss यानी वो जिस घर में रहते थे, जिस इन्वायरमेंट में रहते थे, उसका ड्रास्टिकली जो है वो रिड्यूस हुआ, हैबिटेट लॉस हुआ और इसी वजह से अराउंड द वर्ल्ड इनकी संख्या जो है वो घटती रही। Now they now live in 9% of its historic range. आप समझ सकते हैं कि पहले ये अफ्रीका और एशिया कॉन्टिनेंट में फैले हुए थे और आज ये सिर्फ 9% ऑफ इट्स हिस्टोरिक रेंज में सिमट कर रह गए हैं। तो चलिए वीडियो को और आगे बढ़ाते हुए कुछ और फैक्ट्स एंड फिगर्स देखते हैं हम चीता के बारे में।
Only large carnivore that got completely wiped out from India, यानी इंडिया से कंप्लीटली ये वाइप्ड आउट हो चुका है, यानी कि एशियाटिक चीता जो थे वो इंडिया में भी पाए जाते थे। तो मैंने आपसे कहा था कि ग्लोबली जो इनकी संख्या रिड्यूस हुई वो क्यों हुई, क्योंकि हैबिटेट लॉस हुआ। लेकिन इंडिया में जो इनकी संख्या, अ, रिड्यूस हुई, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, हैबिटेट लॉस यहाँ भी हुआ, लेकिन मेजर फैक्टर था हंटिंग, ओवर हंटिंग। तो हंटिंग की वजह से चीता की संख्या, और अगर मैं बात करूं, अ, 1947 में लास्ट चीता इंडिया में देखा गया था और 1952 में इंडियन गवर्नमेंट ने इसे एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया। तो इसका मतलब हमें आज़ादी भी 1947 में मिली और इससे पहले 200-250 सालों तक हमारे ऊपर ब्रिटिशर्स रूल किया करते थे, ऑब्वियसली राजा रजवाड़े भी थे, तो ब्रिटिशर्स ने भी स्पोर्ट्स हंटिंग करी है और हमारे जो राजा रजवाड़े जो हंटिंग किया करते थे उनकी वजह से भी चीता का जो है वो काफ़ी लॉस हुआ, उनकी संख्या में काफ़ी लॉस हुआ। और आज रिजल्ट आप देख सकते हैं कि it is the only carnivore animal which was completely wiped out from India. और जो बाकी फिगर, फैक्ट्स एंड फिगर्स मैंने मेंशन किए हैं वो सब आपको स्लाइड में देखने को मिल जाएंगे। चीता का जो वर्ड है वो संस्कृत ओरिजिन का है और इसका मतलब होता है पेंटेड या वेग्रीगेटेड। पेंटेड या वेग्रीगेटेड, इसका जो एग्जैक्ट मतलब है कि क्या होता है वो आपको पिक्चर के थ्रू समझाऊंगी, ठीक है। दूसरा है लास्ट कंट्री, जो मैंने आपको बोल दिया था 1947 में छत्तीसगढ़ में जो है वो स्पॉट किया गया था, साल फॉरेस्ट ऑफ छत्तीसगढ़। और wild animal was declared extinct in 1952, ये भी मैंने आपको अभी वीडियो में मेंशन कर दिया था। जो लास्ट हमारा तीन चीता बचे हुए थे जो कि आपके साल फॉरेस्ट ऑफ छत्तीसगढ़ में पाए जाते थे, उस टाइम पर महाराजा रामानुज, रामानुज प्रताप सिंह, इन्होंने उन तीन लास्ट सर्वाइविंग चीता को शॉट, शॉट डाउन कर दिया था। यानी ड्यूरिंग the hunting उन्हें अपने हंटिंग के लिए, अपने मजे के लिए या स्पोर्ट्स हंटिंग आप कह लें, वो लास्ट तीन चीता जो है एक साथ जो है मार दिए थे महाराजा रामानुज, रामानुज प्रताप सिंह, जो कि कोरिया, कोरिया, कोरिया के महाराजा थे। ये छत्तीसगढ़ में है, वो कोरिया नहीं, नॉर्थ और साउथ कोरिया नहीं, बल्कि छत्तीसगढ़ में एक छोटी सी रियासत हुआ करती थी। और साल फॉरेस्ट में तीन चीता जो लास्ट इंडिया के बचे हुए थे वो भी मार दिया, मार गिराए गए। और 1952 में इसीलिए गवर्नमेंट जो है वो इन्हें एक्सटेंड डिक्लेयर कर देती है। अभी मैंने आपसे बोला था कि अफ्रीकन चीता और एशियाटिक चीता में डिफरेंस क्या है, तो इसके जस्ट नेक्स्ट स्लाइड में आपको इनके, अ, जो आपका पिक्चर्स है उनके माध्यम से भी समझाऊंगी, बट फिलहाल आप इस स्लाइड में इनके मेजर जो डिफरेंसेस हैं वो नोट डाउन कर लीजिए। इसका अफ्रीकन चीता का साइंटिफिक नेम क्या है? एसुनेक्स जुबेटस, और इसका क्या है? एसुनेक्स जुबेटस वेनेटिकस। नाउ ये कितने बचे हुए हैं? 6500 से सेवन हंड्रेड, सेवन थाउजेंड सॉरी, और ये लेस देन यहाँ पर 100 लिखा हुआ है, बट अप्रोक्सीमेटली ये 40 के आसपास बचे हुए हैं, और सिर्फ ईरान में, आप देख सकते हैं सिर्फ ईरान में। ये थोड़े साइज में ना ऑफ एशियाटिक चीता से थोड़े से लार्जर इन साइज होते हैं, और अगर हम इनको देखा जाए तो कंपेरेटिवली ये स्मॉलर इन साइज होते हैं। नाउ ये ब्राउनिश और गोल्डन स्किन कलर के होते हैं, इनकी स्किन थोड़ी सी थिक होती है अगर हम एशियाटिक चीता से कंपेयर करें। ब्राउनिश और थोड़ी सी thick colour, sorry thick fur होता है इनका in comparatively to Asiatic cheetah. Here इनका पेल येलोइश जो है कलर होता है, पेल येलोइश। जब मैं आपको फिगर दिखाऊंगी, पिक्चर दिखाऊंगी नेक्स्ट स्लाइड में, तो आप बेटर अंडरस्टैंड कर पाएंगे। अभी के लिए आप समझिए थोड़ा ज्यादा साइज होता है अफ्रीकन चीता का, और वहां पर थोड़ा सा साइज जो है कंपेरेटिवली कम होता है। यहाँ पर ब्राउन और गोल्डन स्किन देखने को मिल जाएगी और वहां पर आपको पेल और येलो स्किन मिल जाएगी। नाउ कमिंग बैक टू इसके जो स्पॉट्स हैं चीता के ऊपर, आपने देखा होगा ब्लैक स्पॉट्स होते हैं और बड़ी ही यूनिफॉर्मली स्कैटर्ड होते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो ये जो प्रोमिनेंट स्पॉट्स हैं ये अफ्रीकन चीता पे आपको ज्यादा आसानी से देखने को मिल जाएंगे। Lines on their face as compare to their Asiatic counterparts. तो अभी जब मैं आपको चीता का फिगर दिखाऊंगी तो आप देखेंगे कि वहां पर एक ब्लैक स्ट्राइप जा रही है जो कि टीयर लाइन आप कह सकते हैं, आंखों के कोने से वो यहाँ उसके चीता के माउथ, इनर कॉर्नर माउथ तक जाती है। तो ये जो लाइन है अगर आप देखेंगे, कंपेयर करेंगे तो ये ज्यादा प्रोमिनेंट है अफ्रीकन चीता में in comparatively to Asiatic cheetah. तो ये मैंने आपको बता ही दिया था, ये वनरेबल में आते हैं और ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। चलिए फिगर देखते हैं। Now this is the real picture where we can compare the Asiatic and the African cheetahs very well. Now, क्या बोला था मैंने आपको कि ये ब्राउनिश और गोल्डन स्किन, थोड़ा सा डार्क कलर है इनका। वहीं एशियाटिक चीता को देखिए काफी पेल येलोइश कलर होता है, ये काफी प्रोमिनेंट है इनका, जिसको आप कह सकते हैं कि टीयरी लाइन या फिर आप कह सकते हैं कि black stripe on the face which is connecting the inner corner of the eyes to the inner corner of the mouth. ये काफी इसमें प्रोमिनेंट है, स्पॉट्स इसकी बॉडी में प्रोमिनेंट है, जबकि यहाँ पर आपको स्पॉट्स या इसकी जो लाइन है टीयरी लाइन वो आपको प्रोमिनेंट नहीं दिख रही होगी। दूसरा, ये बड़ी साइज में होते हैं और ये छोटी साइज में होते हैं कंपैरेटिवली। और तीसरा चौथा जो मैंने आपको बताया था कि इनकी संख्या 6500 से 7000 है और इनकी संख्या की अगर बात की जाए तो ये लेस देन 40 हैं जो कि ईरान में आपको देखने को मिल जाएंगे। And the last but not the least कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसे वनरेबल में डाला गया है क्योंकि इनकी संख्या अभी भी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है बट ठीक ठाक है, इसके कंपेरेटिवली तो बहुत ठीक ठाक है। और यहाँ पर ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, यानी कि इनकी संख्या बहुत ही ज़्यादा कम हो गई है, इन्हें तो बहुत ही ज़्यादा संजो के रखने की ज़रूरत है और इंडिया में तो ये एक्सटेंट ही हो चुके हैं, राइट। Now मैंने यहाँ पर एक और वीडियो डाला है, ये आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव है और छोटे बच्चों के लिए भी है, ज़रूरी नहीं कि जो सिर्फ यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं वही इस वीडियो को देख सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग ये स्लाइड होने वाली है और आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। जब मैं भी कभी बचपन में जू में जाया करती थी तो मुझे समझ में नहीं आता था कि which one is tiger, which one is leopard and then jaguar and cheetah of course. तो चीता ऐसा नहीं है, जब ये एक्सटेंट हुआ था 1947 में लास्ट तीन मारे गए और 52 में इसको डिक्लेयर कर दिया गया, तो हमारे कुछ जूज में, ये जू में, इंडिया के जूज में ये अवेलेबल थे, आप वहाँ पर देख सकते थे। कुछ यहाँ पर इम्पोर्ट किया गया था उनको उस टाइम पर, रीलोकेशन नहीं था, वहाँ पे जूज में आपको देखने को मिल जाते थे। और बहुत बारी हमने, ये पहला बारी नहीं है कि हमने एफर्ट डाला है चीता को रीलोकेट करने का, क्योंकि इसकी शुरुआत जो है 1970 में ही हो गई थी, जब 1970 में हमने ईरान के साथ, उस समय ईरान में 300 चीता हुआ करते थे, हमने सोचा, हमने एक्सचेंज प्रोग्राम यानी एशियाटिक लॉयन उन्हें और उनके जो एशियाटिक चीता थे वो इंडिया में लाने के लिए एक deal, memorandum of understanding sign करने की कोशिश करी थी, बट वो फेल हो गया। फिर मीनवाइल 2009 में भी हमने साइन किया, बट सुप्रीम कोर्ट की कुछ वर्डिक्ट की वजह से उसे भी स्टॉल कर दिया गया। और फाइनली 2020 में सुप्रीम कोर्ट इसे क्लियरेंस दे देती है और कहती है कि kuno national park जो है, वहां से नामीबिया से एक्सपर्ट भी आए थे, उन्होंने पूरा सर्वे किया भारत का, तो तीन मोस्ट प्रोबेबल साइट में kuno national park जो है वो बेस्ट पाया गया कि चीता के रिलोकेशन के लिए जो एक इन्वायरमेंट चाहिए वो वहां पर सबसे ज़्यादा बेस्ट है। तो जब मैं भी, मैंने कहानी पीछे रह गई, जब मैं बचपन में जू जाया करती थी तो मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आता था कि डिफरेंस क्या है। तो छोटे बच्चे या फिर जो भी आज तक नहीं समझते इनके बीच में क्या डिफरेंस है, इस स्लाइड से आपको बेहतरीन समझने को मिल जाएगा। चलिए देखते हैं। अब देखिए, टाइगर को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो इसका जो बैकग्राउंड है वो है ऑरेंज कलर का और इस पे जो है ब्लैक कलर की स्ट्रिप्स बनी हुई हैं, है ना, स्ट्राइप्स कह सकते हैं या स्ट्रिप्स कह सकते हैं, ये बनी हुई है। और माइंड it, हर चीता का जो स्ट्राइप होता है वो यूनिक होता है। जैसे इंसानों का डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जो है वो फिंगरप्रिंटिंग जो है वो यूनिक होती है, सेम हर चीता का जो स्ट्राइप होता है उसके शरीर पर वो डिफरेंट होता है, ठीक है। और जनरली जो है ये ये तो स्विम कर ही सकता है, ये तो आप जानते ही। जनरली जो है ये हमेशा अकेला हंटिंग करता है। और आपको ये जो सबसे मेजर फैक्टर है कि इसका जो स्किन है, बैकग्राउंड जो है वो ऑरेंज कलर का है और इसके ऊपर क्या बना हुआ है, पट्टियां बनी हुई है काले कलर की पट्टियां, जो कि यूनिक होती है हर चीता की। और जब हम टाइगर सेंसस करते हैं इंडिया में तो इन्हीं यूनिक पट्टियों का, एम स्ट्राइप्स का यूज करते हुए हम काउंट कर लेते हैं कि हमारे यहाँ कितने चीता हैं। तो ये एक और इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी। चलिए फिर बात करते हैं चीता की, जिसके ऊपर ये वीडियो बना हुआ है। अगर आप टाइगर से कंपेयर करेंगे तो देखिए इसका जो वेस्ट है वो बहुत ही पतला है, काफी लंबी बॉडी है, डीप नेक है और बॉडी के कंपैरिजन में जरा इसका मुंह तो देखिए बहुत ही छोटा सा है। लेकिन जो मेजर डिफरेंस है, यहाँ पर काली धारियां बनी हुई हैं, स्ट्राइप्स बना हुआ है, जबकि यहाँ पर ब्लैक स्पॉट्स हैं। स्पॉट्स ये देखिए, मैंने अगर आपको नहीं दिख रहा हो तो मैंने इसको पेन से भी बना दिया है ब्लैक स्पॉट्स, और ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, तो स्ट्राइप्स नहीं होते बल्कि ब्लैक स्पॉट्स होते हैं। कमिंग बैक टू लेपर्ड, अब देखिए लेपर्ड में देखिए, लेपर्ड जो है इन सारे बिग फोर कैट्स में सबसे छोटा कैट होता है। अब अगर इसके पैर देखिए तो ये बहुत छोटा होता है, बॉडी बहुत लंबी होती है और इसके जॉज भी बहुत तगड़े होते हैं, बहुत ही स्ट्रांग होते हैं। तो यहाँ पर बट मेजर डिफरेंस जो है, जो हमको बताएगा, जो नॉर्मल इंसानों को बताएगा कि क्या डिफरेंस है, वो है इसके स्किन का पैटर्न। यहाँ ब्लैक स्पॉट्स हैं, ब्लैक स्पॉट्स यहाँ भी है, लेकिन ये फ्लावर या रोजेट लाइक स्ट्रक्चर में, कैसे रोजेट लाइक स्ट्रक्चर में है, ये देखिए कुछ कुछ ऐसे फूल की तरह बने हुए हैं। ये देखिए जूम करके आप अगर देखेंगे तो ये कुछ फ्लावर जैसे स्पॉट्स इसके यहाँ रोजेट लाइक स्ट्रक्चर जो है इसकी पूरी बॉडी में पाया जाता है। Small densely packed rosettes, getting my point. And वही बात करेंगे हम जब जगुआर की, तो देखेंगे कि काफी हद तक ये दिखने में तो लेपर्ड जैसे है, बट इनका जो बिहेवियर होता है वो लॉयन से मिलता जुलता है। या और एक चीज इनका जो लेपर्ड, जो मैं बताना चाहती थी कि चीता जो है ना वो नॉर्मली दिन में हंटिंग कर लेता है, जबकि अगर आप टाइगर को कंपेयर करेंगे तो वो ज़्यादा प्रेफर करता है रात में, ये दिन में hunting generally. Coming back to our topic, jaguar के बारे में हम बात कर रहे थे। यहाँ भी रोजेट लाइक स्ट्रक्चर है, लेकिन ये रोजेट लाइक स्ट्रक्चर इसके कंपैरिजन में बहुत ही बड़ा है और बहुत ही यहाँ पे काफी सुंदर सा बना हुआ है, बट कि यहाँ पर यहाँ भी बहुत बड़ा लेकिन उतना अच्छे से नहीं बना हुआ है। लार्ज रोजेट्स हैं और इस पे जो है स्पॉट जो है वो ब्लैक कलर का है। इसका जो माउथ होता है वो काफी, इसका जो हेड होता है सॉरी, वो काफी राउंडेड होता है और इसकी जो टेल होती है ये अगर अगर लेपर्ड से कंपेयर आप करोगे, क्योंकि लेपर्ड और आपके जेगुआर में ही सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन होती है, तो इसका टेल लंबा होता है जबकि इसका टेल जो है वो कंपेरेटिवली छोटा होता है। तो I hope कि आज के बाद आप ये बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे कि which one is tiger, which one is cheetah and leopard and jaguar. Now our next slide would be जो सबसे ज़्यादा, ये आपके मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये स्लाइड मैंने बनाई है, जहां पर आपको पता चलेगा कि what is the significance of cheetah reintroduction to या रीलोकेशन टू our country, इसका महत्व क्या है, आखिर हम कर ही क्यों रहे हैं। तो चलिए इस पे ध्यान देते हैं। ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो आपके प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, but mains point of view से आपके, अ, पेपर में ये ज़रूर आ सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स जो हम क्विकली सम अप करेंगे, इस वीडियो को हम ज़्यादा लंबा नहीं रखेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए या आपके कुछ सुझाव हैं या आपको लगे कि मुझे और भी कुछ इंक्लूड करना चाहिए, वीडियो लंबा या छोटा, या जो भी सजेशंस हो वो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए कुछ इसका इंपॉर्टेंस देख लेते हैं। देखिए, जो चीता है वो एक ग्रास लैंड का फ्लैगशिप स्पीसीज है, यानी ग्रास लैंड में चीता जो है एक फ्लैगशिप स्पीसीज माना जाता है। और जब ये फ्लैगशिप ग्रासलैंड स्पीशीज यहाँ पे रीलोकेट हो जाएगा, इंडिया में अच्छे से सर्वाइव कर जाएगा और ब्रीडिंग करके ये अपनी नंबर्स को बढ़ा लेंगे, क्योंकि मैंने आपको बोला 2027 तक हमने 50 और चीते अलग-अलग अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से यहाँ पे रीलोकेट करने हैं। तो आप देखेंगे कि अदर ग्रासलैंड स्पीशीज जो हैं वो फूड चेन में और भी अच्छे से फ्लरिश कर पाएंगे, तो फूड चेन बैलेंसिंग हो जाएगा या इकोसिस्टम बैलेंसिंग हो जाएगा। कंजर्व द बायोडाइवर्सिटी, जितनी अच्छी बायोडाइवर्सिटी होगी, what is biodiversity, एक ही गमले में मैं बहुत सारे डिफरेंट स्पीशीज रख दूं या एनिमल्स रख दूं, शेर, कुत्ता, बिल्ली, चूहा, इंसान, तो this is biodiversity. जितनी अच्छी बायोडाइवर्सिटी होती है उतना ही अच्छा आपका इकोसिस्टम रन करता है, क्योंकि every species is dependent on each other, that is called food web, right. तो ये बैलेंसिंग जो है वो बहुत ज़रूरी है और इसके लिए number of biodiversity is very much important. Carbon sequestration, यानी कि कार्बन को, अम, कार्बन को एटमॉस्फेयर के कार्बन को सीक्वेंस कर लेना या उसको एब्जॉर्ब कर लेना, ये भी एक चीता के, अ, चीता के री ट्रांसलोकेशन में हेल्प करेगा। और दूसरा आपका सॉइल कंजर्वेशन के लिए भी ये बहुत महत्वपूर्ण है, सॉइल मॉइस्चर कंजर्वेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चीता का relocation is also one of the factor. Water security इससे सुनिश्चित हो पाएगी, लोगों को लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, यानी कि लोगों को रोजगार मिलेगा। कैसे इको टूरिज्म बढ़ेगा, लोग चीता को देखने के लिए जाएंगे। इको डेवलपमेंट होगा, यानी कि उस एरिया का डेवलपमेंट भी काफ़ी आसानी से, यानी जहां इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी आप खुद समझते हैं कि उस एरिया का डेवलपमेंट कितना फास्ट होगा।
Restoration of open forest and grassland ecosystem. मैंने आपको बोला कि एक ग्रासलैंड फ्लैगशिप स्पीशीज है चीता, और जाहिर सी बात है इसका फिर से एक रीस्टोरेशन हो पाएगा, अच्छे से ये भी फ्लरिश कर पाएंगे। तो ये बहुत ही कट शॉर्ट में मैंने ये सिग्निफिकेंस आपको चीता री इंट्रोडक्शन का बताया, बहुत ही कट शॉर्ट था क्योंकि आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि क्या आप इसकी एक डिटेल्ड वीडियो और अच्छे से जानना चाहते हैं अपने यूपीएससी जीएस मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ज़रूर मैं इसका दूसरा नेक्स्ट पार्ट भी GS mains point of view से बनाऊंगी। अभी के लिए I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपने आपने इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी इंफॉर्मेटिव इन्फॉर्म सॉरी आपने इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन ली होगी जो कि यूपीएससी 2023 प्रीलिम एग्जामिनेशन में या जो लोग नॉर्मल भी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं उनको ये वीडियो से काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching this video.